मेडिया के तमामी सात्यों का मैं स्वागत करता हूँ और आपका शुक्री आजा करता हूँ कि आप एक शॉर्ट नोटिस के उपर आज हमारी पत्रकार परिशद में प्रेस कांफरंस के अंदर आपने शिर्कत की चुदा तारीक को माराष्ट के डिस्टिक कोलापूर में एक घटना हुई वहाँ पर रजा मजीद फिरका परस्तों ने गजापूर में बात ध्यान अक्वाप विशाल गड़ एक किला है और विशाल गड़ के उपर एक दरगा है लेकिन जहां पर मजीद है जहां मजीद को शहीद करने की कोशिश की गई कई हिस्सा शहीद भी किया गया कुरान शरीफ की बेहरुमती की गई ये गजापूर एक गाउँ है जो विशाल गड़ से तकरीबन तीन किलोमीटर दूरी पर है मैं सबसे पहले अईलियान शहर की जानिब से मैं इस घटना की मुझमत करता हूँ जो कुरान शरीफ की बेहरुमती की गई मजीद को नुकसान पहुचाया गया मा बहिनों को खेत के अंदर दोड़ा कर मारा गया मासूम मासूम बच्चों को मारा गया मैं सबसे पहले इस घटना की मुझमत करता हूँ असल में अगर ये जो घटना होई है अगर सही मानों में इसकी तैकीक की जाए ये सिर्फ एक अचानक एक्षिडन नहीं है एक अचानक घटना नहीं है ये कही दिनों से साजी रची जा रही थी वहाँ पर कुछ जो दरगा है वो दरगा हजरस सय्यद मलीक रिहान रह्मतुलाल है इनकी वो दरगा है और बहुत पुरानी दरगा है जो विसाल गड़ पर है और वहाँ पर जिसे हम आम तोर पर दरगा के ओपर जाकर जियारत वगड़ा की जाती है वहाँ पर बखरा वगड़ा काटा जाता है और आम तोर पर वहाँ के मुसल्मान उस दरगा के ओपर बहुत मानते है उनकी अकीदत है वहाँ पर जाकर कुर्बानी भी किया करते थे ये मामला मुंबई हाई कोड के अंदर गया और मुंबई हाई कोड के अंदर कुछ तंजीमों ने अबजिक्शन लिया कि यहाँ पर बकरा या कुर्बानी नहीं होना चाहिए लेकिन मुंबई हाई कोट ने एजाज़त दे दी एजाज़त दे दी के यहाँ पर बकरा कटेगा और उसके बाद हाई कोट के आउडर होने के बावजूद भी वहाँ पर यह वातवरन को गर्माने की कोशिश की गई जहाँ पर दरगाय विशाल गड़ में वहाँ पर कई पुराने मकानात भी है तकरीबन देड़ सो से जायद वहाँ पर प्रोपटी है जो मुसल्मानों की है और आठ दस प्रोपटी यहने प्लॉट वगरा के उपर लेटिकेशन चल रहा है यह मेटर जो है हाई कोट के अंदर पेंडिंग है और वहाँ पर इसको अतिकर्मन का नाम लेकर क्या अतिकर्मन किया गया अतिकर्मन किया गया बलकि अगर आप उसकी तारीक देखेंगे जो मेरे पास मालूमात मैंने वहाँ से कुछ जानकरी ली हासिल की और जो मालूमात मेरे पास है यह बहुत पुरानी प्रोपटी मुसल्मानों की है और वहाँ पर प्रोपटी कुछ लेटिकेशन कुछ तनाजा है वो हाई कोट के अंदर चल रहा है वो जैसे कि वह इसे परस्ततिपे है लेकिन वहाँ का विसाल गर्ड जो एक तारिकी जगा है किला है वहाँ पर सिवजी महराज सत्रपदी सिवजी महराज उनका एतियासिक मुकाम भी है और उनके उस वक्त के कई एतियासिक मुकामात है लेकिन वहाँ दरगा भी है अब उसको बहना बना कर के ये अतिकर्मन किया जा रहा है दरगा के ओपर मस्जीद को मस्जीद बनाई जा रही है अतिकर्मन किया जा रहा है इसा एक तनाज़ा पैदा किया गया और ये हाई कोर्ट का जो ओर्डर आया बकरा काटने का कुर्बानी करने का ये तमामी बातों को एक किया गया एकत्र किया गया और उसके बाद ये एलान किया गया एलान ये किया गया कि हाई कोर्ट के ओर्डर से या नियाए परविश्टीस को दर बता कर कुछ फिरकापरस तंजीमों ने कारेकरताओं ने कुछ नेताओं के इसारे पर ये बताया गया हमारे पास उसकी इलेक्ट्रोनिक मीडिया की वीडियो भी मौझूद है कि हमको वहाँ जाने से कोई रोक नहीं सकता और एक विक्ति है जो उसने अलग-अलग तरीके की पोश्ट किया कि खतरनाक पोश्ट किया है कि बाबरी चोदा तारीक फिर एक बाबरी इस तरीके की खतरनाक पोश्ट वाइरल की गई उस वेक्ति का नाम है जो वेक्ति ने अपने शूशल मेडिया अकाउंड से शूशल मेडिया फेस्बुक पर उस वेक्ति का नाम है रवी पड़वरकर, रवी दादा पड़वरकर नामी वह सक्स है उसकी भी कुछ वेडियोस है, जो वो उक्सार आ ये वहां के लोगों को और मैं साब तौर पर मुझे जाती तौर पर किसी से कोई तनाजा नहीं है कोई समाज से कोई धरम से कोई मुझे शिकायत नहीं है लेकिन शिकायत इस बात की है कि वहाँ पर जो कोलापूर के मिम्बर अब पार्लेमेंट साहु जी महराज जो अभी चून कर आए कॉंग्रेस पार्टी से उनके फर्जंद उनके फर्जंद उनका नाम है संबा जी राजे सत्रपती जो एक्स मिम्बर अब पार्लेमेंट है और वो बीजीपी के कोटे से पिछले टर्मों में राज्य सबा के मिम्बर रहे वो भाशन किया उन्होंने कि हमको वहाँ जाने से कोई ताकत नहीं रोक सकती और उकसाया गया को वहाँ जमा होना है और फिर ये गजापूर वहाँ से तीन किलो मिटर दूरे वो शहर के अंदर जमा हुए और परशाशन ने उनको रोका वहाँ के मौप को रोका कि आप वहाँ नहीं जा सकते हाई कोट ने उनको इजाज़त दी है तो वहाँ पर ये फसाद हुआ वहाँ की मस्ज़िद जो है गजापूर की मस्ज़िद के मैं बात बोल रहा हूँ सुनी रजा मस्ज़िद को वहाँ पर नुकसान पहुचाया गया शहीद किया गया कुरान शरीप के बेहरुमती की गई और ये तमामी मामलाद ये वहाँ पर हुए मैं उसकी मुझम्मत करता हूँ मैं बहुत छोटा आदमी हूँ बड़ी बात होगी लेकिन मैं आज साब तर पर ये कहना चाहता हूँ मैं कोई सियासत नहीं करना चाहता कि वहाँ के मिम्बर अप पार्लेमेंट जो कॉंग्रेस पार्टी से है उन्होंने अपनी पॉलिसी जाईर करना चाहिए कि एक तरफ उनका फरजंद लड़का उकसा रहा है भीड़े कट्टी कर रहा है और वहाँ पर जाकर इंदू मुस्लिम या मजजीद को शहीद करने का काम करवा रहा है खुला और दूसरी तरफ वहाँ के मिम्बर अप पार्लेमेंट साओ जी महाराज अमन की बात कर रहे है यह तफावत है यह बात पॉलिसी किलियर होना चाहिए या तो कॉंग्रेस पार्टी ने माफी मांगना चाहिए महाराज्ट की और हिंदुस्तान के मुसल्मानों से नमबर एक मैं किसी से विक्तिकत मेरा तराजा नहीं है लेकिन अगर जान बूच कर इस तरीके की घटना अगर होगी और मेरा साब तोर पर बोलना है कि सरकारी पार्टी के लोग आज जो महाराज्ट में सरकार में बैठे हुए है ऐसे लीडरान कभी समर्दन धके छुपे अंदाज में घटना से पहले और घटना के बाद भी नजर आ रहा है जो सबूत मेरे अपने पास यह मुझे मालूमात मिली है सवाल यह है कि सरकार से हम क्या उम्मीद लगाए कि सरकार से इंगवारी मांगे यह होई नहीं सकता है सरकार अगर कही न कही शक के डायरे में है सरकार के पदजी कारी शक के डायरे में है महाराश्टे सरकार की और अगर वहाँ एक तरफ मिंबर अप पारलेमेंट साबिक मिंबर अप पारलेमेंट अगर इसके अंदर मुलवीस है और अगर फिरकाप्रस तंजी में उसके अंदर मुलवीस है तो इंसाफ हमने कहा मांगना इस महराज्ट के मुसल्मानों ने मैं ये मानता हूँ कि हर समाज हर धरम हर जाती ने साथ में मिल जूल कर रहना चाहिए भाईचारा बनाना चाहिए किसी के भी मजबी मुकामात को नुकसान नहीं पहुचाना चाहिए किसी भी मजबी किताब को नुकसान नहीं पहुचाना चाहिए यह चीज़ को मैं मानने वाला हूँ लेकिन बायसियत एक मुसल्मान मैं आज यह आवाज उठा रहा हूँ और मुतालबा कर रहा हूँ कि हमको सरकार की इंक्वाइरी के ओपर भरोसा नहीं हम यह चाते है यह डिमांड करते है हाई कोड के जच से नियाईदीज से इसकी इंक्वाइरी होना चाहिए और दूद का दूद और पानी का पानी होना चाहिए सवाल यह है कि एक बहुत बड़े नेता का इनौलमेंट सामने जब आ रहा है तो यह बहुत बड़ा नेता है तो सरकार डर न डर न जाए दबाओं में न आ जाए यह बात आज सामने है हो सकता मेरी पत्रकार परिशत से कई लोगों को जानकरी हो रही कि घटना क्या है महराष्ट के कई लोगों को यह अब मालूम पड़ेगा कि घटना क्या है स्रिपो वहां के मुकामी लोगों को पता है तो इसके लिए इस महराष्ट के अंदर महाविकास आगाली के अंदर जितनी पार्टियां है उनकी भी जुम्मेदारी है चाए वो राष्टवधी कॉंग्रेस पार्टी हो चाए वो कॉंग्रेस पार्टी हो चाए वो स्यूसेना उद्दो ठकरे पार्ट की पार्टी हो चाए इंडिया अलाइंस में कोई भी पार्टी हो वजा यह है कि पूरे महाराष्ट नहीं बलके मुलकों के मुसल्मानों ने दलीत भाईयों ने आदिवासी भाईयों ने हिंदू भाईयों ने जो सेकुलरिजम और जो सम्मिधान बचाने के लिए हम लोग लिख लेते हम सब लोगों ने मिलकर इंडिया आगाली को ओड किया और अगर इंडिया आगाली के ही नेता का फर्जंद उसमें मुलवीस दिख रहा है नजर आ रहा है तो फिर हमने इंसाफ कहा मांगना तो ज्यादा जुम्मेदारी इंडिया आगाली के जुम्मेदारों की है कि इसके उपर मन्थन करे और ने तो आने वाले दिनों के अंदर यहां जो महाराष्ट एसंबली के चुनाव आरे इसके अंदर सोचना पड़ेगा इस महाराष्ट के मुसल्मानों को सेकुलर हिंदू भाईयों को दलीद भाईयों को यह बात आज मैं साब तोर पर विनंती करना चाहता हूँ इंडिया अगाली से मैं खुद भी इंडिया अगाली से तालुक है लेकिन उसके बाईयोद भी बाईयोद एक मुसल्मान बाईयोद एक हिंदूस्तानी शहरी बाईयोद सम्मीदान को मारने वाला वेक्ती या आज मैं डिमांड कर रहा हूँ और मैं राष्ट्वपती महोदया को माराष्ट के गौर्णर जो सम्मीदानिक पत के ओपर बैठे है मैं उनसे डिमांड करूँगा कि हाई कोड के सटिंग जस्से मैं रिटैर जैज नहीं बोल रहा हूँ सटिंग जस्से उस घटना की इंक्वाइरी होना चाहिए और इस माराष्ट के जनता को इंसाप मिलना चाहिए इसलिए आज की ये पत्रकार परिशत हम लोगों ने